Shamed का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Shamed का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे शेम किया गया हो या जो शेम हो चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Shamed कह सकते हैं। इसके अलावा Shamed जो है वो शेम का past tense और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि शेम की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Shamed. और शेम का अर्थ होता है लज्जित करना, शर्मिंदा होना, शर्मिंदगी महसूस होना, बेइज्जत करना, बाध्य करना, बदनाम करना या हंसी उड़ाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसकी उदारता ने उन सभी को शर्मसार कर दिया, तो आप कहेंगे his generosity shamed them all. His generosity shamed them all. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने अपने परिवार का नाम बदनाम किया है, तो आप कहेंगे he has shamed his family name. He has shamed his family name. या अगर आप ये कहना चाहें कि कक्षा के अनियंत्रित व्यवहार ने शिक्षक को शर्मसार कर दिया, तो आप कहेंगे the class unruly behaviour shamed the teacher.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।